Elon Musk की कंपनी Tesla अब बहुत जल्द भारत में भी आने वाली है और भारत में अब इसकी जो गाड़ियाँ हैं अब आपको सड़कों पर बहुत जल्द दिखेंगी। लेकिन जो सबसे बड़ी बात थी वो ये थी कि जो Tesla की गाड़ियाँ हैं वो बहुत महँगी हैं, लेकिन भारत सरकार ने इसके लिए भी व्यवस्था कर दी है। भारत सरकार ने साफ कर दिया है कि ये जो गाड़ियाँ आएँगी वो भारत के हिसाब से होंगी और वो ज़्यादा महँगी नहीं होंगी। इसको लेकर तमाम चीज़ें नीति आयोग कर रहा है और इसको लेकर नीति आयोग के अध्यक्ष भी लगातार इस मसले पर अपनी नज़र बनाए हुए हैं ताकि भारत के बाजार में जो Tesla की कारें हैं वो उतनी महँगी ना बिके बल्कि सस्ती बिके। Tesla भारत आने से पहले चाहता है कि उसका जो इंपोर्ट जो टैक्स है यानी कि आयात कर है उसमें थोड़ी छूट दी जाए, जिसके बाद जो कीमतें हैं वो अपने आप धीरे-धीरे कम हो जाएँगी। नीति आयोग के उपाध्यक्ष राजीव कुमार ने संकेत दिया है कि भारत Tesla की शर्तों को मान सकती है। नीति आयोग के उपाध्यक्ष राजीव कुमार ने कहा है कि अमेरिकी कंपनी Tesla से भारत में अपने इलेक्ट्रिक वाहनों की मैन्युफैक्चरिंग करने का आग्रह किया है। उन्होंने कंपनी को आश्वासन दिया है कि उन्हें सरकार से कर रियायत का लाभ मिलेगा। एक न्यूज एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक public affairs forum of India के डिजिटल सम्मेलन में अपने संबोधन के दौरान कुमार ने कहा कि Tesla को सिर्फ अपने उत्पादों को भारत में भेजना ही नहीं चाहिए बल्कि यहाँ आकर इनका निर्माण भी करना चाहिए। उत्पादों को भेजने से देश में रोजगार का सृजन नहीं होगा। गौरतलब है कि गुरुवार को ही रॉयटर्स की एक रिपोर्ट आई थी जिसमें यह कहा गया था कि Tesla ने प्रधानमंत्री कार्यालय को लेटर लिखकर इलेक्ट्रिक कारों पर आयात कर घटाने की मांग की है। Tesla की इलेक्ट्रिक कारों का इंतजार भारतीय बाजार को बड़े लंबे अरसे से है और यहाँ के जो ग्राहक हैं वो चाहते हैं कि Tesla की जो गाड़ियां हैं वो भारतीय बाजार में आए, लेकिन import tax ज़्यादा होने की वजह से जो इनकी कीमतें हैं वो भारत आते आते बहुत ज़्यादा हो जाती हैं, जिसकी वजह से Tesla लगातार ये कोशिशें कर रहा है कि उसे import tax में थोड़ी छूट दी जाए, जिसके बाद वो अपनी गाड़ियों को भारतीय बाजार में उतार सके और इसको लेकर वो तमाम कोशिशें भी कर रहा है। Tesla ने प्रधानमंत्री Narendra Modi के कार्यालय को लेटर लिखा है। Tesla ने प्रधानमंत्री से आग्रह किया है कि उसके भारत में कार लॉन्च करने से पहले इलेक्ट्रिक वाहनों पर आयात कर यानी कि इंपोर्ट टैक्सेस में कटौती की जाए। Tesla भारत में अपनी कारों को इंपोर्ट कर कर बेचना चाहता है। Tesla का कहना है कि भारत में आयात कर दुनिया में सबसे ज्यादा है। हालाँकि Tesla की इस मांग का कई भारतीय कंपनियों ने विरोध किया है। भारतीय ऑटो कंपनियों का कहना है कि अगर कारों पर आयात कर में कटौती की गई तो इससे घरेलू मैन्युफैक्चरिंग को नुकसान होगा। कर रियायतों से संबंधित कंपनी की मांग के बारे में एक सवाल के जवाब में राजीव कुमार ने कहा कि आइए और भारत में मैन्युफैक्चरिंग कीजिए, आपको यानी कि Tesla सभी कर लाभ मिलेंगे जो आप चाहते हैं। लेकिन आपको बता दें कि भारतीय बाजार में भी और भारतीय कंपनियां भी ऐसी हैं जो कि अब भारत में इलेक्ट्रिक गाड़ियों का निर्माण कर रही हैं, यानी कि इलेक्ट्रिसिटी से चलने वाली गाड़ियों का निर्माण कर रही हैं। अगर भारत सरकार इस import tax को खत्म करती है तो एक बात तो साफ है कि इससे Tesla के भारत आने का जो रास्ता है वो लगभग साफ हो जाएगा और भारत के बाजार में Tesla अपनी गाड़ियां उतार देगी। लेकिन ऐसी कई कंपनियां हैं भारत में जो कि भारत में ही इलेक्ट्रिक गाड़ियां बनाती हैं और यहीं के बाजार के लिए बनाती हैं। ऐसे में ये जो कंपटीशन है मार्केट में, उनके लिए काफ़ी ये खतरे का बात होगा और उनके लिए कह सकते हैं कि उनके बाज़ार पर इसका काफ़ी असर पड़ेगा। और जाहिर सी बात है, वो कंपनियां जो भारत में अपना खुद का कारखाना लगाती हैं, खुद यहीं पे गाड़ियां बनाती हैं, वो सिर्फ बाज़ार को नहीं बल्कि यहाँ के लोगों को भी रोज़गार देती हैं और एक बहुत बड़ी इकॉनमी में उनका योगदान होता है।